नमस्कार दुपहर समाचार में आपका स्वागत है आपाद बैठक बुलाई चीन में मृतकों की संख्या 170 हुए केरल में चीन के वुहान विश्य विद्याले के एक छातर में कोरोना वाइरस के पुष्टे स्वासि मंत्राले ने बताया मरीज की हालते सिर है और उसे अलग रखा गया उच्चितम यायाले ने निर्भया सामोहिक दुषकर्म और हत्या मामले में मौत की सजा पाए चार में से एक और दूशी की क्यूरेटिव याचिका खारीच के राश्ट आज महात्मा गांधी की 75 पुर्णे तिथी पर उन्हें शद्धान जली अर्पित कर रहा है और आउस्ट्रिलियन ओपिन टैनिस टूर्नामेंट में विश्व की नमबर एक खिलाडी एश्टे बारती महिला सेंगिल सेमिफाइनल में हारी फेडर और जोकोविच के बीच सेमिफाइनल मुकाबला अब से कुछ देर बात सरकार ने संसत के कल से शुरू होने वाली बजट सत्र से पहले आसरवदलिय बैठक बुलाई इस बैठक ने प्रधान मंत्री नरींदर मुदी, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंग, संसद्यकार मंत्री प्रलाज जोशी, कॉंग्रिस निता गुलाम नभी आजाद तथा आनंद शर्मा, तिर्णमूल कॉंग्रिस के टेरे को ब्रायन, राष्टवादी कॉंग्रिस पार्ट इसके बाद आर्थिक सर्वेक्षन पेश किया जाएगा, बजट शनिवार को प्रस्तुत किया जाएगा, सिक्किम में विप्रनक खेतरों के लोगों को आगामी बजट से बड़ी आशाए हैं, इनमें जैविक खेती के लिए सहायता या अनुदान घोशित किया जाना भी शा आशाएं लगाए हुए हैं, लोगसभा ध्यक्ष ओम बिल्ला ने भी आशाम सर्वदलिय बैठक बुलाई है, इस बैठक के दोरां शे बिल्ला लोगसभा के सुचारू संचालन के लिए सभी दलों से सहयो की अपील करेंगे, बजट सत्र का पहला चरण कल से शुरू होगा और ग्यारा फरवरी तक चलेगा, एक महिने के अंतराल के बाद इसका अगला चरण दो मार्च से तीन अप्रहल तक चलेगा, असम में नशनल डेमोक्रेटिक फ्रंटा बोडो लेंड एंडी एफबी के चार गुटों के 1615 सदस्यों ने आज गुभाटी में मुख्यमंत्री स सर्बानन सोनवाल के समख्य अपने हथियार सौब दिये, इनमें 836 प्रोग्रेसिव गुट के दो धड़ों के, 589 रंजन डायमारी गुट के और 201 राइगवारा गुट के सदसे हैं, इन लोगों ने कुल 178 अत्याधुनिक हथियार और विस्फोटक जमा कराए, इस अवसर की सरकार ये सुनेशित करेगी कि सभी कारेकरता सम्मान जनक जीवन जी सकें। मुख्य मंत्री ने एंटी एफबी के साथ हाल की समख्योतों के लिए प्रधान मंत्री और गृह मंत्री का आभार व्यक्त किया। क्योंकि उन लोगों ने हमें जो मदद किया और उनकी दिल में आसाम के लिए जो सद्भावना बसा हुआ है वो साहते हैं, आसाम आगे बढ़े, नौठिस आगे बढ़े। कि अध्यक्ष प्रमोट बोडों ने असम सरकार से शांती समख्योते पर अक्षरशा अमल सुनिश्चित करने का भी आग रखिया है। इससे पहले हाल ही में अन्डी एफपी ने केंद्र और असम सरकार के साथ नए दिल्ली में त्रिपक्षी अशांती समख्योते पर हस्ता चर किये थे। समख्योते के अनुसार बोडो लेंड ख्षेतर के विकास के लिए अगले तीन वर्षों में देड़ हजार करोड रुपए का वित्तिय पैकेज दिया जाएगा। ये समाचार आकाश्वानी से प्रसारित के जा रहे हैं। ताजा समाचार जानने के लिए आप हमारे ट्विटर हैंडिल एट ए आई आई आर नियूज हिंदी को फॉलो कर सकते हैं। विश्व स्वास्य संगठन ने चीन में फेले कोरोना वाइरस के बारे में आज आपात बैठक बुलाई है। पिछले हपते की मीटिंग के बाद कई ऐसे केसे सामने आए हैं जिसमें मरीज ने चीन की आतरा नहीं की थी। जिससे चीन के बाहर भी बनुशों के बीच इस वाइरस के फैलने का खत्रा बढ़ता हुआ दिख रहा है। पुरा चीन इस समय इस वीमारी की चपेट में हैं और पीडितों की संख्या 2003 में चीन में फैली सार्थ वीमारी से भी जादा हो गई है। मेडिकल कर्मी अपनी शमता से जादा कारी करने में लगे हुए हैं। खुबेई के गौर्णन ने कहा है कि वोहान ही नहीं आसपास के शहर भी मेडिकल संसाथनों की कमी से जूज रहे हैं। उन्होंने कहा कि पलोसी हुआंगांग शहर इस वीमारी से बुरी तरह से पीडित है और वो इसे दूसरा वोहान नहीं बनने देंगे। चीन में कोरोना वाइरस से मरने वालों की संख्या बढ़कर 170 हो गई है। देश भर में संक्रमन के अब तक 7800 मरीजों की पुष्ट की गई है। चीन की प्रधान मंत्री लीख खश्यांग ने कहा है कि उनका देश कोरोना वाइरस महमारी की रोगठाम और नियंद्रण की प्रभावी उपाईयों के लिए हर संभव प्रयास कर रहा है। इस बीच चीन की स्वास अधिकारियों ने बताया है कि तिबबत में संक्रमन का पहला मरीज सामने आया है। भारत ने चीन से अनुरूत किया है कि भारती नागरिकों को हुवे प्रांच से स्वदेश लाने के लिए दो उड़ानों के अनुमति दे जाए। विदेश मंत्राले के प्रवक्ता रविश कुमार ने बताया कि पेचिंग में भारती रूतावास इस बारे में चीन के अधिकारियों से बाचीद कर रहा है। फ्रांस में कोरोना वाइरस की पांच मामलों की पुष्टी हुई है। कनाडा भी अपने 160 नागरिकों को चीन से स्वदेश लाने के लिए एक विमान भेजने की विवस्ता कर रहा है। जापान का दूसरा चार्टर ग्वेमान वहान से उसके नागरिकों को लेकर आज तो क्यों पहुँचा। इनमें से 9 लोगों में कोरोना वाइरस संक्रमन की आशंका है। भारत में नोविल कोरोना वाइरस की पहले मरीज की केरल में पुष्ट हुई है। स्वास्टि मंत्राले की विग्यप्ति में बताया गया है कि चीन के वुहान विश्विद्याले में पढ़ाई करने वाले एक छात्र को इस बीमारी से संकरमित पाया गया है। वो हाली में चीन से वापस लोटा था और उसे अस्पताल में आईसोलेशन में रखा जा रहा है। इस चात्र की हालत इस्थिर बनी हुई है और उसके स्वास्टर पर लगातार नज़ा रखी जा रही है। राश्टिय संचारी रोग संस्थान की निदेशक सुर्जीत कुमार सिंग ने बताया कि नोवल कोरोना वाइरस को फैले से रोकने के लिए इस पर काब उपाना जरूरी है। उन्होंने इसकी रोक थाम के कई तरीके भी बताये। सबसे पहला काम है हम समी को मास्क लगाएं। मास्क लगाने के बाद हूम आईसोलेट करें। अगर मास्क नहीं भी है घर के किसी भी कमरे में अपने आपको आसोलेट कर लें। और हमारे contact को नियंतरित रखें, सिर्फ ज़रूरी लोगों से ही संपर करें साथ ही एक help line number जो ministry ने हर जगे दिया हुआ है चाहे आप किसी भी सुदूर गाउं में हों, आप help line से contact करेंगे तो हेल्प लाइन आपको बता देगी कि आपको इस बारे में आगे कि क्या काम करना चाहिए आपके पास तरण स्वास करमचारी आएगा और वो आपको एक designated isolation facility में shift करने के लिए अपने साधन उपलब्द कराएगा जहाजरानी मंत्राले ने समुद्री आत्रा करने वाले सभी लोगों और जहाज करमियों से नोविल कोरोना वायरस की संक्रमन से प्रभावी तक्षेतरों के बंदरगाहों में परियाग तसावधानी बरतने को कहा है एक परामर्श में मंत्राले ने चीन में कोरोना वायरस की प्रकोप को ध्यान में रखते हुए समुद्री यात्रा करने वालों से विश उस्वास संगठन और उस्वास मंत्राले के परामर्श में दी गई हिदायतों का पालन करने को कहा है उचितम नयायले ने निर्भया सामोहिक दुशकर्म और हत्या मामली में मौत की सजा पाए चार दोशियों में से एक और दोशी के क्योरेटिव याचिका खारिच कर दे दोशी अक्षय कुमार सिंग ने इस याचिका में अपनी फासी पर रोप लगाने के मांग के थे पाँच नयाधीशो नयामोर्ती, एंदे रमना, अरुनमिश, आर नरिमन, आर बानुमती और अशुक भूशन के पीट ने उसकी ये याचिका नामन्जूर कर दे निर्वाचन आयूग ने भारती जनता पार्टी के राष्टिय महासचिव अरुन सिंग को नोटिस चारी किया है कॉंग्रिस ने उन पर जूटे विग्यापनों से दिल्ली चुनाव में प्रचार करने का आरूप लगाते हुए इसे चुनावी आचार संगिता के उल्लंखन का मामला बता कर आयूग में शिकायत दर्च कर आई थे आयूग ने इस बारे में अरुन सिंग से कल तक जवाब देने को कहा है दिल्ली विधान सभा चुनाव में सिर्फ नौ दिन बचे हैं और आश्टिय राजधाने में चुनाव पचार जोर पकरता जा रहा है विभिन पार्टियों के उमेदवार और नेता मतदाताओं को अपने बक्ष में करने के हर संभव प्रयास कर रहे हैं सतर सीटों वाले दिल्ली विधान सभा के लिए मददान आत फरवरी को होगा और वोटों के गिनिते 11 फरवरी को की जाएगे केंद्र सरकार प्रधान मंत्री प्रामीर आवास योजना के तहर 2022 तक सब के लिए आवास का लक्ष हासिल करने के लिए प्रयासरत है पिछले पाँच वर्ष में एक करोड़ पचास लाग से अधिक मकान बनाए जा चुके हैं वित्र मंत्राले के अनुसार योजना के दूसरे चरण में एक करोड़ पंचानवे लाख लाभातियों को मकान मिल जाएगा सरकार ने मौझूद आवित्वर्ष के लिए साथ लाख मकानों का लक्ष रखा है केंदर शासित प्रदेश जमु कश्मीर में प्रशासन ने लोग संपर्क प्रणाली को और विस्ट बनाने के लिए सभी सरकारी विभाग के सचियों से महिने में चार दिन जरता के शिकायतों के सुनवाई के लिए शिवर लगाने को कहा है प्रदेश की सामान्य प्रशासन दिभाग की ओर से जारी आदेश के नुसार इसका उदेशिर आम लोगों की समस्याओं का समाधान उनके पास जा कर करना है ये समाचार हमारी वेबसाइट newsonair.com और हमारी मोबाइल एप newsonair हिंदे पर भी उपलब थे दोपहर समाचार में आपका फिर स्वागत है राश्टर आज महात्मा गांधी की 72 में पुर्णे तिथी पर उन्हें शद्धान जली अर्पित का रहा है 1948 में आज ही के दिन महात्मा गांधी की गोली मार कर हत्या कर दे गई थे ये दिन शहीद दिवस के रूप में भी मनाय जाता है राश्टर पती रामनात को विंद उपराश्टर पती एम बेंकया नायडू और प्रधान मंत्री नरींद्र मोधी ने राश्टर पिता महात्मा गांधी को उनकी पुर्णे तिथी पर शद्धान जली अर्पित की है राश्टपती उपराश्टपती और प्रधान मंत्री और अनेक गणमान निव्रक्तियों ने महत्मा गांधी की पुर्णेते थी पर आज ने दिल्ली में राजगात में राश्टपिता की समाधी पर पुश्पान जलियार पेत के इस अवसर पर सर्वधर्म प्रात्ना सभा का भी आयोजन किया गया मात्मा गांदी के जन्मस्थल पोरवंदर के कीर्टी मंदीर और बापु की कर्मभुमी साबर्मती आसरम में सर्वधर्म प्राटना आयोजन की गई बापु के पसंदिदा गीत वैश्नव जनतों तेनेरे कहिये और रगुपती रागव राजाराम इस अवसर पर गाये गये अनेक स्तानों पर गांदीवादी मुल्यों पर व्याख्यान और रख्तदान सिविरों का आयोजन किया गया भारतिय अध्यापक सिक्सासनस्तान गांदी नगर द्वारा सुरू किया गया बापु स्कूल में अभियान आज समाप्त हुआ जिसके द्वारा एक हजार से अधिक स्कूलों के देड़ लाख से अधिक छात्रों में गांदी विचारों का प्रचार प्रसार किया गया योगेश पंडिया आकाश्वाणी समाचार अहम्दबद योगेश पंडिया आकाश्वाणी समाचार अन्त में मुख्य समाचार एक बार फिर सरकार ने संसत के बजट सत्र से पहले सर्वदलिय बैठक बुलाई असम में नेशनल डेमोक्राटिक फ्रेंटा बोर्डोलेंड के चार गुटों के 1615 सदस्यों ने गुवाहाटी में आत्म समर्पन किया विश्व स्वासे संगठन ने चीन में फैले कोरोना वाइरस के मुद्दे पर जिनेवा में आपाद बैठक बुलाई चीन में ब्रदकों की संख्या 170 हुए केरल में चीन के वुहान विश्व इद्याले के एक छातर में कोरोना वाइरस के पुष्टी स्वासे मंत्राले ने बताया मरीज की हालते सिर है और उसे अलग रखा गया है और उच्चेतम नयाले ने निर्भया सामोहिक दोशकर्म और हत्या मामले में मौत की सजा पाए चार में से एक और दोशी की क्यूरेटिव याजिका खारीच के इसके साथ ही दोपहर समाचार का ये अंक समाप्ध हुआ नमस्कार